नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बात करूंगा भैंसों में पांच प्रमुख पहचान के बारे में, जिससे हम जान पाएंगे कि हमारा पशुधन या फिर जो पशुधन हम खरीदना चाहते हैं वो कितना दुधारू जो है हमारे लिए साबित हो सकता है। तो इसमें आप साथ के साथ वीडियो में भी जो है पशुधन भी एक उदाहरण के तौर पर आप कवर कर पाएंगे, उनकी जो पहचान जो मैं बता रहा हूँ वो आप एक प्रैक्टिकली रूप में जो है आप देख पाएंगे, उसका जो है अंदाज़ आप लगा पाएंगे। तो इसमें सबसे पहली जो प्रमुख पहचान है उसके बारे में हम बात करेंगे और वो पहचान है अडर डेवलपमेंट की। तो एक अच्छा अडर डेवलपमेंट लिए जो कोई पशुधन है तो हम मान सकते हैं कि निश्चित तौर पर जो उसकी दूध की कैपेसिटी वो अच्छी ही हमें देखने को मिलेगी, एक अच्छा दुधारू पशुधन हम देख पाएंगे। तो इसमें हम बात करें कि उसके जो मापदंड है उसको कैसे हम जज करें कि एक अच्छी क्वालिटी में एक अडर डेवलपमेंट है। तो एक आमतौर पर हम पशुधन को देखते हैं, साइड से देखते हैं, तो जो उसका अडर है वो उसके पिछले पैर से आगे की तरफ भी जो अच्छी ग्रोथ दिखे और उससे पीछे भी जो है आपको एक अच्छी ग्रोथ में दिखे, और उसके साथ में थनों का जो गैप है और साइज़ है वो भी काफ़ी मायने रखता है। एक अच्छे साइज़ में थन हो और उनका जो टिट से टिट यानी कि थन से थन का जो गैप है जितना ज़्यादा होगा उतनी ही अच्छी मिल्क की कैपेसिटी जो हम मान सकते हैं। तो प्रमुख जो अडर की जो पहचान है उसमें आप नोट करें थनों का जो साइज़ है, गैप है, अडर का जो डेवलपमेंट है। तो सबसे जो ज़रूरी पहचान है एक दुधारू पशु की, तो इसमें अडर डेवलपमेंट होगा। इसके बाद हम दूसरी पहचान की बात करें तो जो पशु की लंबाई है वो काफ़ी मायने रखती है। हाइट यदि एवरेज है या फिर इससे ज़्यादा है तो भी अच्छा है, लेकिन यदि लंबाई उसकी ज़्यादा होगी, एवरेज से ज़्यादा होगी, तो निश्चित तौर पर जो हो पशुधन हमारे लिए जो है दुधारू पशु साबित हो सकता है। तो ये पहचान आप नोट करें। इसके बाद हम तीसरी जो पहचान है उसके बारे में बात करेंगे और तीसरी पहचान है पशुधन की जो है चौड़ाई। अब चौड़ाई का जो नापतोल है हम मापदंड मान के चलते हैं, तो जब हम पशुधन के पीछे खड़े होते हैं तो उसकी कुल्हे की जो चौड़ाई है वो अच्छी खासी होनी चाहिए। लेकिन उसमें जो विशेष बात है कि जो पूंछ के साथ जो जिसको हम पिन बोन बोलते हैं वो भी जो है अच्छी चौड़ाई लिए हुए होनी चाहिए। आप उदाहरण के लिए जो है फोटो में अभी आप जो पशुधन देख पा रहे हैं इनकी आप चौड़ाई देखिए कितनी शानदार जो है चौड़ाई है। तो यदि चौड़ाई अच्छी है तो निश्चित तौर पर जो है पशुधन हमारे लिए जो है दुधारू साबित हो सकता है। तो इससे अगली पहचान की हम बात करें, नंबर चार, पशु की जो है चमड़ी। जैसे हम एक बुल की चमड़ी देखते हैं और एक एवरेज भैंस की जो चमड़ी देखते हैं तो आपको भैंस की चमड़ी जो है पतली दिखाई देगी। तो उसी प्रकार भैंसों में भी जितनी पतली चमड़ी होगी उतनी ही जो है अच्छे दुधारू पशुधन में, साथ में फैट वाली जो पशुधन है जो दूध में अच्छा फैट देने वाली, तो उसकी पहचान इतनी बारीक जो है चमड़ी होगी जिसमें नसें जो आपको है उभरी हुई दिखें, तो निश्चित तौर पर जो है एक अच्छे दुधारू भैंस आपको मिल सकती है और साथ में उसके दूध में जो फैट है उसकी परसेंटेज भी शायद आपको ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। इसके बाद जो लास्ट हमारी पहचान है पशु के पैर। तो आप जब सामने से देखते हैं या जब पीछे से देखते हैं या आप साइड से देखते हैं तो पशु के जो पैर है बिल्कुल आपको सीधे दिखाई दें प्रॉपर, जिससे ऊपर से नीचे तक आप देखते हैं तो उसमें बैंड कम से कम दिखाई दे। जो पिछले पैर हैं वो ज़्यादा चौड़े न होकर पतले यदि आपको पैर दिखाई दें तो एक अच्छे दुधारू पशुधन की जो है पहचान हम देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने पांच अच्छे दुधारू भैंस की पहचान हमने जानी। तो उम्मीद है आपने आज की वीडियो को पसंद किया। अगर इसने पसंद किया तो लाइक और शेयर जरूर। Thank you.